नमस्कार साथियों, सुशांत से संबंधित एक मामला बिहार में भी दर्ज है, बिहार के मुजफ्फरपुर कोर्ट में। और उस मामले में जो खबर आई है कि उसमें कुछ बात आगे बढ़ी है और शनिवार को एडीजे फर्स्ट राकेश मालवीय की कोर्ट में सुनवाई हुई इस मामले को। और इस मामले में जो वकील सुधीर ओझा, उन्होंने कई लोगों को नामजद अभियुक्त बना दिया था। तो इसमें सलमान खान समेत आठ फिल्मी एक्टर्स के जो वकील थे उन सबने बहस करी है, उन सबने इसमें बात किया है और उसको लेकर के अब ये एक अलग ही रिवीजनवाद जो केस है ये मुजफ्फरपुर बिहार में चल रहा है। पता नहीं इसमें क्या होगा क्या नहीं होगा। ये वैसे तो ये सब कुछ सिर्फ हमें लगता है कि अपनी छोटी मोटी पॉपुलैरिटी के लिए ये किया गया है, कुछ होना नहीं है ज़्यादा। लेकिन फिर भी जो सूचना है उसके अनुसार जब बहस ख़त्म हो गया तो <clears throat> तो जो जिन्होंने ये Court में ये जो मुकदमा दायर किया था सुधीर कुमार ओझा, उन्होंने लिखा है कि 10 मार्च को अब वो अपना पक्ष रखेंगे। यानी कि ये पक्ष और विपक्ष की लड़ाई जो मुजफ्फरपुर कोर्ट में चल रही है वो चलती रहेगी और इसमें बहुत कुछ होना नहीं है। लेकिन इस बार आठ लोगों के ऊपर जो आठ लोगों के तरफ से जो वकील थे सबने आकर के बहस किया, सलमान खान के भी वकील आए थे। और अब देखिए इसमें जो आठ लोग हैं उनमें सलमान खान, करण जौहर, आदित्य चोपड़ा, साजिद नाडियाडवाला, संजय लीला भंसाली, भूषण कुमार, एकता कपूर, दिनेश विजन को आरोपी बनाया गया है। और उन इन आठों के वकील ने इस पूरे परिवारवाद को, रिवीजनवाद को खारिज करने की मांग की है। बिना मतलब का ये खींचा जा रहा है, इसमें कुछ होना नहीं है। लेकिन देखिए, और सुनवाई के बाद सीजीएम ने मामले को खारिज कर दिया। इसके बाद ओझा ने जिला और सत्र न्यायालय सत्र न्यायालय में रिवीजन वाद दाखिल की थी। पहले खारिज हो चुका है एक बार, दोबारा फिर इसको खींचा जा रहा है। कुछ लोग ने अपने पॉपुलैरिटी गेन करने के लिए ऐसे ऐसे कई सारे केसेस डाल दिए थे अलग अलग कोर्ट में। इसे कुछ होना जाना नहीं है ज़्यादा, लेकिन हाँ बस चर्चा में बने रहते हैं ऐसे लोग। जो होना है वो सीबीआई, एनसीबी, ईडी यही लोग करेंगे। और सुशांत सिंह राजपूत मामले में हमें देखना है कि आगे सीबीआई का क्या कदम होता है, क्योंकि सबकी निगाहें सीबीआई पे हैं। जय हिंद।